दोस्तों, ये है मेरे पास MediaTek का द्वारा बनाया गया सबसे लेटेस्ट Processor Dimensity 9400। अब चलो यार, इस प्रोसेसर की बात मैं करने से पहले एक बात बता देना चाहता हूँ। MediaTek को अक्सर हम लोग जानते हैं कि Smartphone वाले प्रोसेसर के रूप में, यानी कि वो कंपनी जो Smartphone के प्रोसेसर यहाँ पर बनाती है। लेकिन क्या आप लोग को मालूम है कि MediaTek इससे एग्जैक्टली में कहीं ज्यादा बड़ी है, यानी कि MediaTek हर साल जो डिवाइसेस ये लोग पावर्ड करते हैं, चलाते हैं ना, वो 2 बिलियन के प्लस है, यानी कि तकरीबन 200 करोड़ डिवाइसेस में at one point of time आपको MediaTek की चिप्स रनिंग देखने को मिल जाएंगी। और ग्लोबली बात करें तो हर तीन में से एक मोबाइल Phone के अंदर MediaTek का प्रोसेसर होता है। और यहां तक की बात करें इंडिया में तकरीबन 50% Phone जो मार्केट में है उनमें MediaTek है, और 5G में बात करें तो 53% है शेयर, जो कि बहुत अच्छा लगता है देखने सुनने में। और MediaTek ने एक अलग ही यहाँ पे दबदबा यहाँ पे बना रखा है। लेकिन क्या आप लोगों को मालूम है कि MediaTek की एक ऐसी कहानी है जिसको सुनकर आप थोड़ा सा हैरान हो सकते हो, क्योंकि शुरुआती दिनों में MediaTek की कहानी इतनी अच्छी नहीं थी। देखो, शुरुआत हम सबको पता है, जब इंडिया में नए नए स्मार्टफोन्स आए थे तब आपको अगर बेस्ट पॉसिबल परफॉर्मेंस चाहिए थी, बेस्ट मजा चाहिए था, Flagship लेवल के एक्सपीरियंस चाहिए था, आप लोग कहां जाते थे? Qualcomm के चिप्स के ऊपर जाते थे। और Qualcomm Snapdragon ने से 10 साल पहले बहुत बड़ी मार्केट में मोनोपोली क्रिएट कर ली थी। लेकिन मार्केट में बताऊं, एक शिफ्ट यहां पर तब आता है जब MediaTek कूदता है और MediaTek ये कहता है कि चलो Qualcomm Snapdragon अच्छे प्रोसेसर बना रहा है, ठीक है, महंगे में उन्होंने अपनी मोनोपोली क्रिएट कर रखी, लेकिन मेजोरिटी मार्केट तो सस्ते Phone लेता है। तब आपको काफी सारे सस्ते फोन्स के अंदर MediaTek के प्रोसेसर देखने को मिले थे। इवन मैंने खुद जो पहला मोबाइल Phone यहाँ पे यूज किया था वो था माइक्रोमैक्स का, और उसके अंदर भी एक MediaTek का प्रोसेसर था। और मोस्ट ऑफ the Phone जो माइक्रोमैक्स के तो MediaTek के प्रोसेसर के साथ थे। मोस्ट ऑफ द फोन्स आज भी जो लावा जैसी कंपनी निकालती है MediaTek के प्रोसेसर के साथ निकालती है। यहां तक कि मोस्ट ऑफ द फोन्स जो उस समय अफोर्डेबल दस हजार रुपए के नीचे आते थे, आज से दस साल पहले जब इंडिया में एक Smartphone रिवोल्यूशन आ रहा था, उनके अंदर MediaTek था। और MediaTek को एक क्रेडिट तो देना पड़ेगा कि उसने चिप्स के दाम कम रखे, जिस कारण से मोबाइल Phone थोड़े से ज्यादा एक्सेसिबल रहे। हालांकि MediaTek को उस समय बहुत भारी क्रिटिसिज्म मिलता था, और वो था यार हीटिंग होती है, Phone लैग करता है हमारा, और MediaTek के चिप्स इतने अच्छे नहीं होते। हालांकि इन सारी प्रॉब्लम को धीरे धीरे रेक्टिफाई करने की कोशिश की गई थी। सबसे पहले तो ये industry first big little architecture लाए थे 2013 में, जहां पर आपका ये रहेगा कि कुछ हाई परफॉर्मेंस कोर रहेंगे और कुछ पावर एफिशिएंट कोर्स रहेंगे। यानी कि पावरफुल परफॉर्मेंस कोर तब काम करेंगे जब आपको परफॉर्मेंस रिक्वायरमेंट हो, जैसे कि गेम वगैरह खेल रहे हो। लेकिन अगर बैटरी अच्छी चाहिए तो एफिशिएंट कोर्स लो। ये कहानी कुछ हद तक चली थी, लेकिन मार्केट में उतना अच्छा कोई रिस्पॉन्स क्रिएट नहीं कर पाया। इवन मेजोरिटी 3G और 4G processors में काफी लंबे समय तक दिक्कत रही थी कि यह थोड़ा सा एनर्जी कंजम्पशन इनका ज्यादा और हीटिंग थोड़ा निकालते, जिस कारण से मार्केट में इनकी थोड़ी निगेटिविटी थी। इवन इन्होंने पहला ट्रू ऑक्टा कोर प्रोसेसर भी निकाला था, जो मार्केट में ट्रू ऑक्टा कोर था कि आठ के आठ कोर एक साथ यूज हो सकते हैं। तो ये देखा जाए तो एक लर्निंग स्टेप था MediaTek के लिए, क्योंकि आने वाले फ्यूचर में चीजें चेंज करने वाले थे। और one of the major change जो MediaTek की लाइनअप में आता है वो आता है जी नाइनटी टी के साथ। काफी अच्छा प्रोसेसर जो Redmi Note 8 Pro में आया था, और ये प्रोसेसर के साथ देख के लगा कि अफोर्डेबल रेंज में एक अच्छा प्रोसेसर आ सकता है जो Qualcomm Snapdragon को टक्कर दे सकता है। उसके बाद जो अगली झलक मिली वो हमें मिली 2021 में, जब वो अपनी पूरी Dimensity की लाइनअप ले आए। और Dimensity ने जो कमाल करके दिखाया ना, वो आज भी बहुत ज्यादा इंप्रेसिव है, क्योंकि अगर आप बिलीव नहीं करोगे मार्केट में जो अफोर्डेबल 5G phone है वो MediaTek Dimensity की बदौलत है। और MediaTek Dimensity ने जब मार्केट में अपनी एंट्री ली थी तब यहाँ पर एक बहुत बड़ा शिफ्ट हुआ था, और वो हुआ था कि परफॉर्मेंस के लिए MediaTek के प्रोसेसर Qualcomm को बीट करने लगे, प्राइस टू परफॉर्मेंस बेटर निकलने लगा MediaTek का, इवन इमेज प्रोसेसिंग जो रहती है वो बेटर निकलने लगी, AI के टास्क बेटर निकलने लगे, 5G के अंदर बेटर कंपेटेबिलिटी निकलने लगी। ये कई सारी ऐसी चीजें थी जहां पे Qualcomm Snapdragon को यहाँ पे MediaTek ने बीट कर दिया, जो कि बात बिल्कुल फैक्ट है। अगर हम बात करें जो चिप्स जिन्होंने यहाँ पे काम करके दिखाया वो थे MediaTek की Dimensity 700 चिप, जिसने लगभग पंद्रह हजार रुपए के सेगमेंट में 5G phones को पहली बार लेकर आई थी। Snapdragon को भी यहाँ पर काम करने में टाइम लगा, उन्होंने भी बाद में चिप्स निकाली, लेकिन आपको पता है कि 695 जैसी चिप आई थी उसका हाल क्या हुआ। और उसके बाद अब जाके Qualcomm Snapdragon को चीजें समझ में आई है और वो लोगों ने बजट के अंदर यहाँ पे दोबारा से काम करना शुरू किया है। हाल ही में Snapdragon 4s Gen 2 को निकाल के, जहां पे जो उन्होंने अपना जो मार्केट खो दिया था, जो होल्ड खो दिया था बजट स्मार्टफोन्स के ऊपर, वो दोबारा से यहाँ पे रिक्लेम कर रहे हैं। लेकिन MediaTek यहाँ पे ऑलरेडी एक लंबा लीड यहाँ पे ले चुका है। और बात करें आज के समय में कुछ बेहतरीन प्रोसेसर की, पंद्रह से बीस हजार रुपए में Dimensity 7300 इस प्राइस रेंज में सबसे बेहतरीन प्रोसेसर निकाल के देता है। Dimensity 7200 काफी अच्छा प्रोसेसर था निकालना उन्होंने। बजट के अंदर 6300, 6300 प्लस जैसे काफी सारे प्रोसेसर्स थे। इवन यहां पर आपको देखने को मिला लावा अग्नि 3 में Dimensity 7300X। लेकिन अब मैं एक और बात बताना चाहता हूं जो मोबाइल Phone से थोड़ा हटकर है। कई सारे लोग ये समझते हैं कि मोबाइल Phone से ही MediaTek काफी ज्यादा बोलबाला है, जबकि एग्जैक्टली में मोबाइल Phone के एडवांस चिप्स तो उन्होंने बनाए, लेकिन ये एडवांस टेक्नोलॉजी को दूसरी जगह भी यूज किया। जब सोनी जैसी कंपनी को अपने एंड्रॉइड टीवीज निकालने थे तो पता वो किसके पास गए? वो MediaTek के पास गए थे। MediaTek ने स्पेशल चिप्स बनाए थे एंड्रॉइड टीवीज के लिए, और आज के समय में करंट में बात करें मेजोरिटी एंड्रॉइड टीवीज जो मार्केट में है वो MediaTek के चिपसेट के साथ चलते हैं। यहां तक कि अगर आप सबसे बेहतरीन एंड्रॉइड टीवी ले रहे हो मार्केट में, उसके अंदर सबसे बेहतरीन परफॉर्मेंस चाहिए, उसके अंदर MediaTek का ही चिपसेट देखने को मिलेगा। यहां तक कि वन प्लस जैसी कंपनी ने भी जब टीवी निकाला तो MediaTek के चिपसेट के ऊपर गए थे। एंड्रॉइड टीवी सोनी के मेजोरिटी मार्केट में जितने भी आते हैं, जितने भी प्रीमियम टीवीज हैं एंड्रॉइड पावर्ड, MediaTek के चिपसेट के ऊपर चलते हैं। इवन MediaTek ने अपनी पेंटोनिक चिप यहाँ पर निकाली स्पेसिफिकली स्मार्ट टीवीज के लिए। इसके साथ अगला काम इन्होंने किया, MediaTek ने यहाँ पर अपनी कंपेनियो चिप को निकाल के, जो क्रोम बुक्स में यूज की जाती है, और ये चिप आपको देखने को मिली है जियो बुक के अंदर। इवन कई सारे क्रोम बुक्स आते हैं जो यहाँ पे इस चिप के साथ पावर्ड होते हैं। इसके साथ ही अमेजन की फायर टीवी स्टिक आपको याद है, उसके अंदर MediaTek का प्रोसेसर चलता है। अमेजन का एको स्पीकर याद है, जो उनका एको स्पीकर आता है, उसके अंदर भी MediaTek का चिपसेट आपको देखने को मिलता है। इवन बात करें तो MediaTek ने यहाँ पे कॉकपिट नाम से भी अपनी चिप निकाली जो कार के इंफोटेनमेंट सिस्टम के लिए चलती है। यहाँ तक कि आईओटी डिवाइसेस के लिए यहाँ पे Dimensity जेनियो चिप है, और MediaTek की फिलोजिक चिप आती है जो आपको वाईफाई राउटर्स में देखने को मिलती है। और ये कोई छोटे मोटे वाईफाई राउटर्स नहीं है, प्रीमियम वाईफाई राउटर्स है, वाईफाई सिक्स, सिक्स ई, वाईफाई सेवन के सपोर्ट के साथ आते हैं। यस, ये कुछ चीजें यहाँ देखने को मिलती है। और इन्हीं कुछ चीजों के कारण MediaTek दुनिया की फिफ्थ लार्जेस्ट फैबलेस मेकर बनी है। फैबलेस का मतलब सिंपल सी बात है कि ये वो कंपनी होती है जो अपनी चिप्स को खुद डिजाइन करती है, लेकिन उनका जो फैब्रिकेशन होता है ना, ये कंपनी खुद नहीं करती, ये थर्ड पार्टी से करवाती है। और उसके अंदर वन ऑफ द लीडर जो पार्टनर है इनका वो है टीएसएमसी, क्योंकि पिछले कुछ सालों में Dimensity चिप्स का फैब्रिकेशन टीएसएमसी ने किया और लेटेस्ट में जो Dimensity 9400 है ना, ये भी टीएसएमसी ने ही यहाँ पे फैब्रिकेट करी है। अब इस चिप के अंदर भी एक स्पेशलिटी बता देता हूँ, ये एंड्रॉइड Phone के अंदर बहुत ही जल्दी आने वाली है और फर्स्ट चिप होती है जिसके अंदर आपको 8K 60 FPS video recording का सपोर्ट मिलता है। अभी तक मोबाइल Phone के अंदर किसी भी दूसरे प्रोसेसर के अंदर 8K 60 FPS video recording नहीं आ पाया। इवन Qualcomm Snapdragon 8 Elite में भी आपको देखने को मिलता है 4K 60 FPS का सपोर्ट। ये चीज Dimensity ने यहाँ पे करके दिखा दी, तो वो एक काफी कमाल की चीज है। और हर बेंचमार्किंग और इवन गेमिंग रे ट्रेसिंग के अंदर जीपीयू के अंदर भी बात करें तो एप्पल की A18 Pro को ऑलरेडी बीट कर दिया। और वेट कर रहे हो तो इसके फोन्स कम आएंगे, बहुत ही जल्दी फोन्स इसके आने वाले हैं। ओप्पो इसके फोन्स लेकर आने वाला है, वीवो लेकर आने वाला है। और जो पहले कंप्लेंट थी यूजर की MediaTek के जो processors थे वो आपको प्रीमियम Flagship कैटेगरी में देखने को नहीं मिलते थे, अब वो उसे वहां पे क्रैक कर रहे हैं। क्योंकि MediaTek का गेम बिल्कुल सिंपल सा है। उन्होंने यहाँ पर क्या किया कि बजट और मिड रेंज को फोकस किया, जिससे उन्होंने market share को कैप्चर किया। लेकिन जब आप थर्टी थाउजेंड रुपीज के ऊपर जाते हैं तो यहाँ पे मार्केट थोड़ा लूज हो जाता है, क्योंकि Snapdragon वाले प्रोसेसर वहां पे अच्छा है। अब वही जो डायरेक्शन होता है वो चेंज करने में लग रहे हैं, जहां पे यहाँ पे अगर मल्टीपल ऑप्शंस होंगे, मल्टीपल processors आएंगे, तो वहां पर भी एक अच्छा मार्केट ये लोग ग्रैब कर सकते हैं। इसके साथ अगली चीज है कि MediaTek और Snapdragon की जो जंग है वो आज के समय मुझे बहुत अच्छी लगती है, क्योंकि इन द एंड बताओ फायदा क्या रहता है इसमें आप लोगों का रहता है कंज्यूमर का। मान लो MediaTek ने Dimensity 9400 निकाला, फिर Qualcomm आ गई अपना Snapdragon को लेके। अब देखा जाए तो दोनों कंपनीज में फाइट लगी कौन लोगों को बेटर फीचर, नई नई चीजें प्रोवाइड कर सकता है, जिस कारण से लोगों को बेटर प्रोडक्ट्स मिलेंगे इन द एंड. और जब मार्केट में कंपटीशन होता है तो बेटर वैल्यू फॉर मनी भी मिलेगी। एग्जाम्पल बात करें, MediaTek ऑलरेडी जेमिनी नैनो के सपोर्ट के साथ आता है, जिसके अंदर जेमिनी नैनो को आप ऑन डिवाइस यहाँ पे रन कर सकते हैं। इवन इसकी जो परफॉर्मेंस होती है, आप टेंसर्स को तो भूल ही जाओ और एक्सिनोस को भूल जाओ, उनसे तो ऑलरेडी यहाँ पर आगे निकल चुकी है। अंटूटू को 3 मिलियन पार यहाँ पे ऑलरेडी जा चुका है। तो यार वो एक चीज है। इसके साथ बात करें तो MediaTek के लिए एक सबसे अच्छी चीज जो मेरे को लगी ना यार, कि MediaTek 1997 की कंपनी, लेकिन इसे एग्जैक्टली में जो सक्सेस थी ना वो तकरीबन 2020 के बाद बहुत ज्यादा एक्सपोनेंशियल मिली। इन्होंने कभी भी फोकस नहीं रखा कि हम पर्टिकुलर एक डायरेक्शन में काम करेंगे। जैसे कि बात करें कि मोबाइल Phone था इनका एक मेन ऑब्जेक्टिव था, लेकिन वो टेक्नोलॉजी इन्होंने टीवीज के अंदर डालना, क्रोमबुक्स के अंदर डालना वो करा। और आने वाले समय में ऐसा रिपोर्ट्स और रूमर्स कहते हैं कि MediaTek अपने चिप्स यहाँ पे एआरएम डिजाइन के ऊपर बेस्ड करके विंडोज पीसी के अंदर भी लाने का प्लान कर रहे हैं। आप लोगों को याद है यार, अभी Qualcomm ने Snapdragon X Elite निकाला था, सेम चीज पे MediaTek भी ला सकता है, देखते हैं वो आता है कि नहीं। इसके साथ ही बात करें तो ऑलरेडी इन्होंने देखा कि Qualcomm जहां जहां पे काम कर रहा है वो तो ठीक है, लेकिन जहां जहां पे उन्होंने मार्केट छोड़ रखा है वहां वहां पे पकड़ते हैं। इस वजह से ये लोग मार्केट में सर्वाइव कर गए।
और ये देखा कि मार्केट के अंदर कहां पे रिक्वायरमेंट ज्यादा है, कहां पे ज्यादा वॉल्यूम जा रहा है, वहां पे फोकस करो। और सबसे बड़ी चीज है कि Smartphone मैन्युफैक्चरर के साथ यहाँ पे काम करो। इसके लिए उन्होंने MediaTek Dimensity 5G open resource architecture बनाया है, जिसे डोरा भी कहा जाता है, Dimensity ओपन रिसोर्स आर्किटेक्चर, जिसके अंदर एक Smartphone ब्रांड MediaTek के साथ डायरेक्टली काम करके अपने मोबाइल Phone के हिसाब से स्पेसिफिकली चिप के अंदर कस्टमाइजेशन करवा सकता है। चाहे कैमरा के लिए ट्यूनिंग करवानी हो, चाहे AI के लिए ट्यूनिंग करवानी हो, चाहे थोड़ी सी परफॉर्मेंस देके यहाँ पे जीपीयू के अंदर ट्यूनिंग करके गेमिंग Phone बनाना हो। और रिसेंट एग्जांपल देना चाहूंगा इसका लावा के साथ। लावा अग्नि थ्री में आपको डुअल डिस्प्ले मिलता है, पीछे की तरफ भी डिस्प्ले दे रखा है उन्होंने, वहां पे Dimensity 7300X है। उस प्रोसेसर के साथ उन्होंने क्या किया कि एक प्रोसेसर एक बार में एक डिस्प्ले को आउटपुट करने के लिए डिजाइन किया गया। लावा गई, उन्होंने बोला कि हमें एक ऐसा प्रोसेसर चाहिए जहां से हम दो चीजें कर सके, तो Dimensity 7300 में ही कस्टमाइजेशन करें ताकि एक प्रोसेसर एक ही मोबाइल Phone में दो डिस्प्ले को पावर कर सके, पीछे वाले को भी आगे वाले को भी, दोनों जगह अलग अलग कंटेंट दिखा सके। ये चीज कोई ज्यादा बड़ी नहीं है, लेकिन इस टाइप की फ्लेक्सिबिलिटी जब Smartphone मैन्युफैक्चरर्स को जब मिलती है ना, तो वो लोग थोड़ा इनोवेटिव और थोड़ा क्रिएटिव हो पाते हैं। क्योंकि कई बार जितनी भी चिप्स बनाने वाली कंपनीज है वो अपना जो आर्किटेक्चर होता है वो लॉक करके रखती है, उसके अंदर फ्लेक्सिबिलिटी देती नहीं है। तो कई बार जो चीज सामने वाला चिप दे रहा है वैसे वैसी स्पेसिफिकेशन हम Phone बना पाएंगे, उसमें कोई ज्यादा अपने कस्टमाइजेशन नहीं कर पाएंगे। ये MediaTek के साथ नहीं है, छोटी कंपनी बड़ी कंपनी हर एक के साथ काम करते हैं। इवन इस साल देखो यार, नथिंग के सारे प्रोडक्ट्स के अंदर Dimensity चिप आपको देखने को मिली है, जहां पे उन्होंने लिटरली काम भी अच्छा किया है और अच्छी परफॉर्मेंस भी यहाँ पर निकाली है। अब देखने वाली बात है कि तीस हजार रुपए के नीचे तो MediaTek Dimensity ने बहुत अच्छा किया, लेकिन तीस हजार रुपए के ऊपर जाते तो Qualcomm यहाँ पे आ जाती है। लेकिन अब देखने वाली बात है कि MediaTek ऐसे कौन से प्रोसेसर यहाँ पे निकालता है और उन प्रोसेसर को कितने अच्छे तरीके से यहाँ पे मार्केट में प्लेस करता है और उनके फोन्स की कीमत क्या रहती है। अगर मेरे हिसाब से मेजोरिटी फोन्स और अगर वो भी थर्टी थाउजेंड रुपीज के सेगमेंट के ऊपर है तो MediaTek के लिए बहुत जबरदस्त और किलर काम हो सकता है। Dimensity 9400 के बारे में बात करें तो उसके फोन्स जल्दी आने वाले हैं और इस बार चिप भी काफी ज्यादा प्रॉमिसिंग लग रही है और Snapdragon के साथ भी तगड़ा कंपटीशन आ रहा है एट एलीट में। अगर MediaTek Dimensity 9400 के जो फोन्स होते हैं, अगर Snapdragon के फोन्स को हल्का सा अंडर कट कर देना तो एक बहुत अच्छा ऑप्शन, एक ऑल्टरनेटिव यहाँ पे क्रिएट हो सकता है। देखते हैं क्या रहता है, लेकिन हाँ फिर भी यार कुछ इंटरेस्टिंग चीजें देखने को मिली Dimensity 9400 की तरफ से। बाय the way आप लोगों की प्रेफरेंस क्या है, MediaTek, Dimensity, एप्पल का ए एटीन प्रो या फिर एक्सनोस या फिर गूगल का टेंसर ही क्यों ना ले लें, अपनी जो चॉइस है नीचे कमेंट बताओ। वीडियो पसंद है तो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। मैं आपसे मिलता हूं अपने अगली वीडियो के अंदर। Good bye.